आप सबी लोग बहुत अच्छे होंगे मैं भी बहुत अच्छी हूँ और आज है संडे मॉर्मिंग और मैं आ गई हूं किचिन में सुभा की शुरुवात हो रही है सबसे पहले दूद करम करने से दूद में सुभए साड़े पांच बजे के अराउंड तक ही ले आती हूँ रोज का यही रूटीन है मेरा थोड़ा दूर से लाना पड़ता है 20-25 मिनिट्स का रास्ता है तो मैं जाती हूँ और सुभए एक मेरी छोटी सी मॉर्निंग वॉक भी हुजाती है अच्छा लगता है सुभए मॉर्निंग वॉक करने से एक काम भी हो जाता है वॉक भी हुजाती है थो सब्से पहले में यहां पर दूद्गरन करने रख दूंगी, गर्वी का पी है तो सब्से पहले मेरे यही काम होता है अद्वाइस धूद्ध खे जॉद्गराब होने का दर रहता यहां उदर साइड में चाय बन रही है, चाय मॉनिंग वाली हमेशा हस्बिन ही बनाते हैं, यह लेमन टी है, हम लोग सुभर लेमन टी ही पीते हैं, एक कप में उन्हें हाफ लेमन डाला है, लेमन टी पीना अच्छा होता है हेल्थ के लिए काफी, एक स्पून हनी का आड़ करेंगे अगर आप पीना चाहे इसे डेक पर के साथ हो, आप ब्लेक पर के साथ पीए, हमें इसमें बहुत अच्छी लगती है, इसलिए वही आड़ करते हैं, और उबला हुआ पानी इसमें आड़ करेंगे, स्टर करेंगे, स्टर जादा ना करें, अदरवाइस पानी ठंडा हो यह है लिप्टन की हनी लेमन फ्लेवर वाली ग्रीन टी, इस टी बैग को इसमें आड़ कर देंगे, दो मिनिट तक इसमें छोड़ देंगे, तागे फ्लेवर अच्छे से आजाए, और यह हमारी चाहे रेडी है, चाहे पीने के बाद सीधे में आगे थी कप्रे वाश करने क के लिए मैंने कप्रे अलग अलग कर दिये थे, पहले ही सेग्रिगे कर दी थे, वाइट और कलर्स, तो माश्टा बनने से पहले मैं वाशिंग में लगा दूँगी कप्रे, तो सबसे पहले मैं कलर्स को दूलूँगी, यह है एरियल फ्रंट लोड लिक्व डिटरजेंट, मै मैं कप्रे दूने के लिए ही यूज़ करती हूँ, मेरी फ्रंट लोड वाली वाशिंग मेशिन है फुली आटोमाटिक और यह कमफर्ट, और वाइट के लिए मैं वैनिश और एरियल का मिक्स यूज़ करोगी, तो सबसे पहले मैं कलर्स को डाल दूँगी, इसमें 100 ml मैं एर लिक्विड इटरजेंट प्लस एक स्कूप में कमफर्ट फैबरी कंडिशनर यूज़ करोगी, कमफर्ट डालने से कप्ते काफी स्मूध हो जाते हैं, बहुत अच्छी सी खुश्बू आती है, तो यह फर्स्ट लोड मैं लगा दूँगी, जब तक मैं अपना नाश्ता प् तभी मैं आ गई थी किचन में, नाश्ता प्रिपेर करूँगी, उसके बाद यह है काले चने, और मैंने यह सुबह ही बॉइल कर लिये थे, इनको मैं अच्छे से मैश करूँगी, यह पटेटो मैशर से मैं इसको मैश कर रहे हूँ, तो अगर आपके चने बहुत अच्छे स सॉफ्ट हो रखे हैं, बॉइल होने के बाद तो यह अच्छे से मैश हो जाएंगे, यहां पर यह दिखिए, मैंने अच्छे से मैश कर दिया है, हातों से भी मिक्स कर लें, अलग-अलग फलफ कर दें उसको, और फिर हम इसमें बाकी चीज़ें आड करेंगे, मैनियल चॉप मैनियल चॉपर में, कुछ ही पुल्स के बाद यह अच्छे से चॉप हो जाता है, बिलकुल प्योरी भी नहीं करना है, मीडियम साइस का चॉप करें इसको, ताकि पराठो में यह अच्छा सा क्रंच दे, यह देखिए, यह चॉप हो गया, आप इसे मैं आड कर रहे हूँ, चने वाले मिक्स में, प्याज आप कम ज्यादा कर सकते हैं, किसी को प्याज पराठो में बहुत अच्छी लगती है, कोई बहुत कम खाते हैं, तो हमें पराठो में परस्नली प्याज बहुत अच्छी लगती है, मेरा बेटा भी खा लेता है, और हस्बन को भी अच्छी लग चुझा जरनाए जब के आपने लिए और पिख्रा नहीं आथ जब Hasать दोटी आइड पास फिरके और तो यह आफ लग जरुद करके हैं। तो मैं ऐसे ही इसको हातों से ही मैश करके अड़ कर दूँगी उसके बार इसको अच्छे से मिक्स करेंगे अभी हमने इसमें काले चने अनियंस और पटेटोज मिक्स किये हैं अब इसमें डालेंगे कुछ स्पाइसेज यह कश्मीरी रेचिली पाउडर इसका मैं एक चमिक घरकेस के अंदर डालूँगी उसके बाद मैं इसमें डालूँगी सॉल्ट अपने टेस्स के हिसाब से डाले हम थोड़ा कम ही खाते हैं सॉल्ट मुझे हाई बीपी रहता है तो मैं बहुत जादा सॉल्ट मेही प्रेफर करती हूँ थोड़ा सा कसूरी मेथी डाल दे इसके अंदर मेरे पास उस दिन हरा धनिया अवेलबन नहीं था खतर न रखाता इसलिए मैंने ऑप्शनली इसमें कसूरी मेथी आड़ करी थी इसका भी बहुत अच्छा फ्लेवर आता है फिर यह है किचन किंग पाउडर तो यह एक मल्टी पॉपस टाइट का मसाला होता है आप इसको किसी भी डिश के अंदर डाले तो एक बहुत अच्छा फ्लेवर टेस्ट खुश्वू आती है तो मैंने यही यूज किया है जीरा पाउडर आप इसके अंदर डाले जीरा पाउडर के साथ आप इसके अंदर और कुछ भी मसाले आट कर सकते हैं अपनी टेस्ट के हिसाब से जैसे की स्टाफ पराथा मसाला हो आपके पास वो डाल दे या जल जीरा मसाला हो वो डाल दे थोड़ा सा इसमें मैं गरम मसाला डालूँगी चाट मसाला भी आप डाल सकते हैं इसके अंदर अगर आपको अच्छा लगता है हम ज्यादा नहीं खाते हैं नमक वाली चीज़े तो मैंने सिर्फ सॉल्टी एड़ किया है यहां पर नमक के नाम पर तो अब अच्छे से इसको मिक्स कर दूँगी मैं मिक्स थोड़ा सा अच्छे से करें पटेटो चने और अनियन की ऊपर आपके मसालों की अच्छे से कोटिंग हो जानी चाहिए ताकि जब आप उसकी स्टफिंग करें परांथे में तो इक्वली उसका टेस्ट आपको आए तो अब यह मिक्स करने के बाद मैं स्पून हकतर के र करने के बाद मैं आ गई थी तो सर किचन में पराथे बनाना शुरू करेंगे तो इस पहले मैंने दो भी तियार कर लिया था नाने जाने से पहले तो थोड़ा थोड़ा डो लेकर के उसकी पेडिया बनाऊंगी और छोटी-छोटी पूरिया में बनाने के बाद उसमें किसे आठा जैसा भी फील होगा तो स्टफिंग आप अच्छे से ही करें मेग शेट के आपके चन्य अच्छे से बॉयल हो रखे हूं सारे चन्य आपने मैश किये हूं एक एक चना मैश हो गया हूं अदरवाइस पराठे फट भी सकते हैं इसी लिए स्टफिंग आप अच्छे से भरें इसके अंदर बस अब दीरे दीरे मैं अपने पराथे बना लूँगी और इस पॉइंट पर स्टफिंग भरने के बार आप इसको ज्यादा प्रेशर के साथ ना बेले हलके हाथों से ही बेले ताकि ये फटे ना और ये लिके बिल प्रेशर के लिए बनाओंगी तो उसमें मैं ग्रीन चिली आड्निंग की है अब हस्बन के लिए बनाओंगी तो उसमें मैं ग्रीन चिली आड करूंगी ये लेके मैंने ग्रीन चिली यहां पर आड की है अस्बन के लिए और उदर में पराठे पर भी नज़र बनाए रख्वे की हूँ क्योंकि ऐसनों की जली जाए और हमारा नज़र ना हो उसके उपर द्यान ना हो दूसरा पराठा बनाने में बिजी हूँ तो वह जल ही न जाए अपने पराठों को भी मैं अच्छे से देख रही हूँ अब दोनों तरफ से आप इसको चेक कर लीए दोनों तरफ से हलका सिख जाने के बाद थोड़ी सी ब्राउन इसमें स्पोर्ट्स आ जाएंगे उसके बार मैं इसको इधर से पलट लूँगी और फिर मैं इसके ओपर लगाऊंगी डेसी घी यह होमेड डेसी घी है पराथे घी में ही बनाती हूँ मैं कोई ओर यूज नहीं करते हैं गी में ही बनाती हूँ हमेशा जब घी नहीं होता है तो अच्छे से गरम करके उसे ही लगाती हूँ विकास रो मस्टर्ड ओयल का टेस्ट काफी स्ट्रॉइं होता है तो वह पराथो पर बिल्बकुल भी अच्छा नहीं लगता है और किसी भी तरीका कर रिफाइन और संप्लार ओयल हम लोगी उस नहीं करते हैं नहीं कुकिंग में और नहीं पराथो पर तो दोनों तरफ अच्छे से मैंने इसमें गी लगा दिया है और अमने इसको अच्छे से दबा दबा करके सेख लोगी कुरकुरा होने तक चने के पराथे आप किसी भी चीज के साथ खाएं यह बहुत टेस्सी लगते हैं और यह एकदम टमी फिलिंग होते हैं पराथे चने के अपने आप में बहुत हैवी होते हैं हेल्डी भी होते हैं तो अगर आप एक पराथा भी खाले सुर्वे नाश्ते में तो आपका लंच आप इसे दही के साथ चटनी के साथ खाएं या फिर सिर्फ ऐसे ही चाय के साथ भी खाएं तो भी बहुत टेस्टी लगता है आप इसे जरूर ट्राइ कीजिए और मुझे बताइए कि आपको यह कैसी लगी